भाई लोग, चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है भरत और आज हम जो पढ़ेंगे पढ़ेंगे कुछ नहीं, बस एक PSYCHOLOGY समझ लेते हैं आज के प्राइस एक्शन की। बहुत अच्छी PSYCHOLOGY है क्योंकि ये मैं PSYCHOLOGY पिछले कुछ दिनों से देख रहा हूँ बन रही है, ठीक है। तो इसे आईसीटी डेली बायस की PSYCHOLOGY कहते हैं। करना कुछ नहीं है, दबा के नॉलेज है, देखते रहो, सीख जाओगे, ठीक है। और हर दूसरे चौथे दिन ये चीज़ आपको करनी ही करनी है, ठीक है। एक हफ्ता ट्राई करके देखो, उसके बाद नहीं समझ में आता तो और स्ट्रैटेजी अच्छी अच्छी दूंगा, बट ये चीज़ काफ़ी अच्छी वर्क कर रही है तो एक बार देख लो, ठीक है। पूरी वीडियो देख लो, नहीं समझ में आती आगे देखेंगे, बट फिलहाल के लिए काम कर रही है तो एक बार देखना चाहिए, ठीक है। करना कुछ नहीं है, पिछले दिन का हाई और पिछले दिन का लो मार्क करना है सबसे पहला काम डेली में, ठीक है। डेली में पिछले दिन का हाई एंड लो आप मार्क कर लीजिए, ठीक है, ताकि ये देखने के लिए कि अगर मार्केट ऊपर या नीचे इसको स्वीप करती है तो हम एंट्री बना सकते हैं, ठीक है, समझ गए। चलो, जैसी मार्केट आपने मार्क कर लिया, आज के दिन उठे बढ़िया ताज़ा। उठने के बाद आपने क्या देखा कि मार्केट जो है वो ऊपर की तरफ जा रहा है, आपने जाने दिया। क्यों जाने दिया? आपने वेट किया क्योंकि यहाँ पे थी लिक्विडिटी पिछले दिन की, ठीक है। अब रिप्ले से समझते हैं कि क्या हो रहा है ताकि थोड़ा PSYCHOLOGY समझ में आ जाए। आप बैठे हुए हो, वेट कर रहे हो, तो थोड़ी PSYCHOLOGY भी समझ लेते हैं ना। आपने ये देखा, आप उठे हो, आप ये देख रहे हो कि मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है, अभी आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। इसी को कहते हैं कि patience is the key trading में। कुछ मत करो, चलने दो, ठीक है। लोगों के दिमाग में ये होगा कि अरे मार्केट तो ऊपर ही जा रहा है, ऊपर ही जा रहा है, ठीक है, सही बात है, जाने दो, जाने दो, ठीक है, because आपको ये पता है कि पिछले दिन की लिक्विडिटी यहाँ है, आपको वेट करना है, ठीक है। इसके बाद आप क्या करेंगे, आपने गए ऊपर, एज सुन एज मार्केट ने ये मूवमेंट दिया, ठीक है, क्या बोला मैंने, एज सुन एज मार्केट ने ये मूवमेंट दिया, ठीक है, अब आपको एक बार स्विच कर लेना है एक मिनट में और देखना है कि क्या हो रहा है, ठीक है। तो आपने ये चीज देखी, बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्त, ठीक है। आपने ये चीज देखी, ये आज का प्राइस एक्शन यहां से है, क्लियर। आपने एक चीज देखी, क्या वो ये कि मार्केट जो है वो ऐसे ऊपर ऊपर जा रहा था, ठीक है, हायर हाई हायर लोस बनाते हुए मार्केट ने डे के ऊपर निकला, इसकी लिक्विडिटी ली और मार्केट आ गया नीचे, ठीक है। अब कैसे हमें पता चला कि ये एक लिक्विडिटी स्वीप है? बहुत सिंपल है, क्योंकि मार्केट ने ऊपर की लिक्विडिटी लेने के बाद इंस्टेंटली इसको कर दिया है ब्रेक, ठीक है। क्या कर दिया है, इसको कर दिया है break. And as soon as market ने इसको ब्रेक किया, ठीक है, इसे बोलते हैं लोअर टाइम फ्रेम में चौक, ठीक है। लोअर टाइम फ्रेम में ये हो गया हमारा चौक, ठीक है। ये पहली चीज आपने स्पॉट करी। दूसरी चीज आपने क्या स्पॉट करी कि मार्केट में यहां पर मार्केट में यहाँ पर जो बनी थी वो थी आपकी, क्या बनी थी भाई, इसको बोलते हैं BUY side LIQUIDITY यानी बी एस एल, ठीक है। यहाँ पे बनी थी BUY side LIQUIDITY, जिसको हम बोलते हैं बी एस एल। मार्केट ने उसको ग्रैब किया और नीचे आया। नीचे आने पे अब फिर हमने और क्या स्पॉट किया वो समझ लेते हैं। क्या देखो, एक FVG बन रहा था यहाँ पे फेयर वैल्यू गैप, दूसरा FVG बन रहा था यहाँ पे, क्लियर है। ये दो है आपके FVG fair value gaps, ठीक है। अब आपको देखनी है शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी, क्योंकि मार्केट ने पिछले दिन की लिक्विडिटी भी स्वीप कर लिया है, BUY side LIQUIDITY भी स्वीप कर लिया है, चौक भी कर दिया है, ठीक है, और फेयर वैल्यू गैप भी बना दिए। अब आप कौन से फेयर वैल्यू गैप पे देखोगे शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी, ठीक है। देखो यहाँ पे आपको देखना है कि हाई प्रोबेबिलिटी कौन सा फेयर वैल्यू गैप है, ठीक है। क्या देखना है आपको कि high probability fair value gap कौन सा है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये वाला जो फेयर वैल्यू गैप है, ठीक है, इसमें आपको कुछ कोई फायदा नहीं है, इसको मैं हटा ही देता हूँ, ठीक है, आपको कोई फायदा नहीं मिल रहा है, क्लियर है। बट ये वाले जो आपका फेयर वैल्यू गैप है, इसमें आपको ये वाला जो ब्रेकर ब्लॉक है, क्या ये जो ब्रेकर ब्लॉक बना हुआ है, ब्रेकर ब्लॉक की वीडियो ऑलरेडी बनी हुई है, ठीक है, ये जो ब्रेकर ब्लॉक बन रहा है इस पूरे का, का आपके पास क्या है, सपोर्ट है। सपोर्ट एज इन कि आपका समर्थन करेगा ये, कि अगर ये ऊपर जाएगा मार्केट तो ये आप इस चीज को रोक सकता है, क्लियर, ठीक है। इसके साथ साथ एक चीज और क्या अगर गौर करने वाली है कि ये जो FVG बना था उस पर ऑलरेडी मार्केट एक बार टैप करके रिएक्शन दे चुका है, इसका मतलब ये एक स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन बन गया है, ठीक है। मार्केट ने जब FVG को थोड़ा सा टैप करके नीचे आया, इसका मतलब ये एक स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन है। अब मार्केट क्या कर रहा है वो देखिए, अभी तुरंत नहीं शॉर्ट करना है, ठीक है। मार्केट ये क्या कर रहा है, रिएक्शन देने के बाद इसे कहते हैं लिक्विडिटी बनाना। अभी मार्केट और थोड़ी सी लिक्विडिटी बनाएगा, इस लिक्विडिटी को लेगा, टैप करेगा और उसके बाद नीचे की तरफ आएगा, ठीक है। देखते हैं, क्लियर। ये देखिएगा मार्केट ने बनाई है लिक्विडिटी, लिक्विडिटी बनाने के बाद मार्केट गया ऊपर, इस लिक्विडिटी को मार्केट ने लिया, टैप किया FVG पे एंड इसके बाद ये मूवमेंट मैं आपको और दिखाना चाह रहा हूँ। फिर उसके बाद मार्केट ने क्या किया ये देख लिया, इसके बाद मार्केट ने ये मूवमेंट दिया। समटाइम्स मार्केट याद रखिएगा, ज़रूरी नहीं है कि मार्केट ये मूवमेंट दे, ये वाला ये मूवमेंट मार्केट ने दिया और मार्केट नीचे, ठीक है, अभी हम देखेंगे। बट मैं आपको एक चीज़ और बता रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है कि मार्केट जो है वो ये डबल मूवमेंट दे, मार्केट सिंगल मूवमेंट भी नीचे की तरफ आ सकता है, ठीक है। बट इसीलिए इंपॉर्टेंट क्या, इंपॉर्टेंट ये है कि कहाँ से शॉर्ट करना है, कैसे करना है, वो इंपॉर्टेंट नहीं है, because आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि मार्केट जो है वो क्या बोलते हैं ठीक है, कि ये प्रेडिक्ट करना कि मार्केट जो है वो डबल मूव देगा या सिंगल, ये ज़रूरी नहीं है। अब हम आगे समझ लेते हैं कि मार्केट क्या किया, मार्केट ने यहाँ से आ गया नीचे, क्लियर। अब अगर आपने ये वाली एंट्री मिस कर दी और आपको एक और एंट्री लेनी है तो आप कहाँ ले सकते हैं, और हम री एंट्री ले क्यों रहे हैं वो भी हम समझ लेते हैं। देखिए सबसे पहली बात, जब मार्केट ऊपर की बाय साइड की लिक्विडिटी लेता है तो मार्केट अपनी कहाँ जाता है, सेल साइड की लिक्विडिटी की तरफ। अब हमारी सेल साइड की लिक्विडिटी कहाँ कहाँ है वो समझते हैं, ठीक है। एक हमारी सेल साइड की लिक्विडिटी है यहाँ पर, क्लियर, एग्जैक्टली। एक हमारी सेल साइड की लिक्विडिटी आपको कहाँ दिख रही है, इसे बोलते हैं सेल साइड। और लास्ट में हमारी जो सेल साइड की लिक्विडिटी है वो है ये, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि मार्केट सारी लिक्विडिटी ले। ये आपके तीन टारगेट्स है, ठीक है, ये आपके तीन टारगेट्स है। ये आप पर है कि आपको कितना प्रॉफिट कमाना है। चलिए मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है। जब नीचे की तरफ मार्केट आ रहा है तो अब हमने एक चीज और देखी, क्या देखी वो समझ लेते हैं कि मार्केट ने, ठीक है, एक FVG यहाँ पे फिर बनाया, ठीक है, और मार्केट ने एक FVG यहाँ पे भी बनाया है, ठीक है, ठीक है, ये मार्केट ने FVG बनाया, ठीक है। अगर मार्केट इन पे कहीं पर भी आता है और रिएक्शन देता है तो हम यहाँ से फिर शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। देखिए मार्केट क्या कर रहा है अभी, मार्केट को चलने दीजिए, इसे कहते हैं मार्केट का लिक्विडिटी बनाना। और मार्केट ने एक चीज और बता दे रहे, मार्केट ने ये लिक्विडिटी क्यों बनाई उसका भी रीजन जान लेते हैं, ठीक है। उसका रीजन ये है कि यहाँ पे भी मार्केट में एक लिक्विडिटी थी, ये मार्केट ने जैसे ही इस लिक्विडिटी को स्वीप किया, मार्केट ने ऊपर की तरफ किया। और कितनी ब्यूटीफुली आप देखिएगा, मार्केट ने कितनी ब्यूटीफुली वहां से रिएक्शन दिया है और मार्केट फिर नीचे की तरफ आ गया और हमारे टारगेट डन कर दिए। ये देखिए, ठीक है। अब ये आप पर है, ये जो पूरा मूवमेंट है ये आप पर है, आपको इस टारगेट इस पे बुक करना है आप पर है, इस पर बुक करना है आप पर है, आपको और होल्ड करना है, थोड़ी पोजीशन बुक करनी है, ये आप पे है। इसी को कहते हैं रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करना, ठीक है। अभी आप और प्राइस एक्शन देखिएगा कि मार्केट कहाँ का बना रहा है। फिर अगर हम ध्यान से देखेंगे तो आपको मार्क करते, इसी को कहते हैं रिस्क मैनेजमेंट, कि मार्केट ने फिर यहाँ पे एक FVG बनाया, ठीक है। Now let's see क्या होता है, मार्केट यहाँ से क्या करता है, मार्केट यहाँ पे रुकता है थोड़ी देर, ठीक है, थोड़ी लिक्विडिटी बनाता है, ठीक है। लिक्विडिटी बनाने के बाद मार्केट थोड़ा ऊपर की तरफ जाता है। ऊपर जाते जाते ये क्या हो रहा है, ये लोगों की पोजीशंस बन रही है, लोग सोच रहे हैं कि अब मार्केट ऊपर की तरफ जा सकता है, ठीक है। मार्केट अपने FVG को टैप करता है और टैप करने के बाद मार्केट जो है वो नीचे की तरफ मूवमेंट दे देता है। कहाँ के लिए? अपनी इस लिक्विडिटी के लिए, ठीक है। एक और लिक्विडिटी के लिए मार्केट ने टारगेट दे दिया, ठीक है। Now psychology क्या समझनी है इसमें कि देखिए, जरूरी नहीं है कि मार्केट हर बार ऐसा करे। आपका पहला टारगेट डन हो गया था, अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे और ट्रेडिंग नहीं करनी और मेरे लिए प्रॉफिट इनफ है, तो आप पोजीशन नहीं बनाएंगे सेकंड, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से दिखता है कोई रिएक्शन और आपने फिर यहाँ तक के लिए टारगेट लिए लिए हैं, आपका अगर प्रॉफिट बुक हो गया आपको फिर पोजीशन नहीं बनानी। अगर आपको लगता है कि हाँ हम फिर से शॉर्ट कर सकते हैं क्योंकि मार्केट एक FVG में है और नीचे की तरफ अभी लिक्विडिटी पेंडिंग है, यही लिक्विडिटी, तो आप फिर यहाँ से शॉर्ट करके फेयर वैल्यू गैप के ऊपर का स्टॉप लॉस रख के नीचे की तरफ ये ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। नाउ मैं क्यों कह रहा था कि ये काफ़ी अच्छा मुझे दिख रहा है, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ठीक है। यही सेम मूवमेंट, अब आपका होमवर्क है ये, आज आप जाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद यही सेम मूवमेंट आप यहाँ पर स्पॉट करेंगे। ये देखिए मैंने हाई मार्क किया इस कैंडल का और इस कैंडल का मैंने मार्क किया लो। इस केस में तो काफ़ी अग्रेसिव वो था, बट आप ध्यान से देखेंगे जब मार्केट इस प्राइस एक्शन पे आया है पंद्रह मिनट में, उसके बाद जब आप वन मिनट पर स्विच करेंगे तो आपको डेफिनेटली ऐसा कुछ प्राइस एक्शन बनता हुआ दिखेगा, ठीक है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी एंड इस चैनल से जुड़े रहने के लिए please like share and subscribe.